अयोध्या की भूमि पर राम मंदिर बनाए जाने के विवाद के समाप्त होने के बाद अब राम मंदिर के निर्माण की तैयारियाँ जोर शोर से चल रही हैं। पाँच अगस्त को होने वाले निर्माण के भूमि पूजन कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुँचने वाले हैं। भूमि पूजन की पूरी तैयारियाँ कर ली गई हैं। अब पवित्र नदियों से जल लाने के साथ ही तीर्थ स्थलों से मिट्टी भी एकत्रित की गई है। राम मंदिर भूमि पूजन के समय इसकी नींव रखी जाएगी और 40 किलो की एक शिला की स्थापना प्रधानमंत्री मोदी करेंगे। साथ ही राम मंदिर निर्माण से एक रोचक तथ्य भी जुड़ने वाला है। इस मंदिर के निर्माण के समय इसकी नींव में एक Time Capsule भी डाला जाएगा, जिसमें मंदिर से जुड़ी सभी जानकारियों का लेख होगा, जिससे भविष्य में इस मंदिर के इतिहास को लेकर कोई परेशानी ना हो और आने वाली पीढ़ी इस मंदिर के इतिहास को जान सके। Time Capsule क्या है और कैसा होता है वो भी जान लीजिए। Time Capsule धातु के कंटेनर की तरह होता है, जिसे विशिष्ट तरीके से बनाया जाता है। Time Capsule हर तरह के मौसम और हर तरह की परिस्थिति में खुद को सुरक्षित रखने में सक्षम होता है। उसे ज़मीन के अंदर काफ़ी गहराई में रखा जाता है। गहराई में दबे होने के बावजूद भी इस कैप्सूल को कोई नुकसान नहीं पहुंचता और ना ही इसमें कोई सड़न गलन आती है। कहीं भी Time Capsule डालने का मकसद किसी समाज, काल या देश के इतिहास को सुरक्षित रखना होता है। इस Time Capsule को डाले जाने का एक मकसद ये भी है कि भविष्य में फिर कभी कोई विवाद खड़ा ना हो सके। Time Capsule मंदिर का इतिहास समेटे होगा और आने वाले समय में इस बात की गवाही देगा कि ये ज़मीन भव्य राम मंदिर की है। ऐसा पहली बार नहीं है कि किसी राजनेता द्वारा किसी भी जगह के निर्माण के दौरान या उस जगह की इतिहास को सहेजने के लिए Time Capsule नींव में डाला जा रहा हो। इसके पहले भी 15 अगस्त 1973 को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने लाल किले के पास एक Time Capsule ज़मीन में डाला था। इस Time Capsule में क्या जानकारी दबाई गई थी ये कोई नहीं जानता। बाद में एक रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें ये कहा गया था कि इंदिरा गांधी ने इस कैप्सूल में आज़ादी के 25 सालों के घटनाक्रम के साक्ष्यों को दफन करवाया था और इसके लिए उन्होंने Indian Council of Historical Research को अतीत की अहम घटनाओं को दर्ज करने का काम सौंपा था। हालाँकि इस फैसले पर विरोध भी जताया गया था और इंदिरा गांधी पर Time Capsule में अपने परिवार का महिमा मंडन करने का आरोप लगाया गया था। इसके बाद जब 1970 में मोरारजी देसाई की सरकार बनी, तब इस Time Capsule को खोद कर निकाला गया, लेकिन सरकार ने कभी इस बात का खुलासा नहीं किया कि इस शिलालेख, जिसका नाम कालपत्र था, उसमें आखिर लिखा क्या है। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इसी तरह का Time Capsule राम मंदिर की नींव में डलवाएँगे, जिससे हजारों साल बाद भी इस मंदिर के इतिहास को सुरक्षित रखा जा सके। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।